Rajasthan top ten haunted place. आप भी जादू और भूत प्रेत के किस्से कहानियों में विश्वास रखते हैं तो राजस्थान में इन दस भूतिया स्थानों पर जाना ना भूलें। यहाँ यह दावा किया जाता है कि यहाँ आने वालों को अलौकिक घटनाएं अक्सर दिख जाती हैं। तो चलिए आज राजस्थान के भूतिया जगहों की सैर पर चलते हैं। नंबर वन, अलवर का भानगढ़ किला। राजस्थान की सबसे डरावनी जगहों में से एक है अलवर का भानगढ़ किला। यह एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है। ये जगह वीरान और सुनसान है। हालांकि यहाँ पर्यटक जाते हैं, लेकिन सूर्यास्त से पहले उन्हें बाहर आना होता है। कई लोगों का कहना है कि उन्होंने यहाँ पर अजीब घटनाएं देखी हैं। कुछ लोग कहते हैं कि इस किले में भूतों का साया रहता है। लोगों का कहना है कि इस किले में चिल्लाने, रोने की आवाज और पायल के खनकने की आवाज सुनाई देती है। नंबर टू, कुलधरा गांव। बताया जाता है कि यह जगह करीब 170 सालों से वीरान पड़ी हुई है। बताया जाता है कि कोई भी इंसान यहां पर अकेले नहीं जाना चाहता। हर कोई यहां अकेले जाने से डरता है। बताया जाता है कि एक दुष्ट दीवान से अपनी बेटियों को बचाने के लिए इस जगह को खाली कर दिया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिल्ली की परनोमल एजेंसी ने कुलधारा गांव में भूत बॉक्स में यहां के मरे हुए लोगों की आवाज रिकॉर्ड की है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। आगे चलते हैं नंबर थ्री, नाहरगढ़ किला। नाहरगढ़ किला जयपुर के पास अरावली पहाड़ियों के किनारे स्थित है। ये पीले रंग किला का आकर्षक लगता है, उतनी ही डरावनी है। इस किले को राजस्थान की भूतिया जगह भी कहा जाता है। इस किले को सवाई राजा मानसिंह ने बनवाया था। इसको उन्होंने अपनी बेटियों के लिए बनवाया था, लेकिन उनकी मृत्यु होने के बाद ही ये किला भूतिया कहा जाने लगा। ऐसा कहा जाता है कि इस किले में राजा का भूत है। यहाँ आज भी राजा की आवाज आती है। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें। नंबर फोर, चित्तौड़गढ़ का राणा कुंभा पैलेस। चित्तौड़गढ़ का राणा कुंभा राजस्थान के भूतिया जगहों में से एक है, जहां आपकी मुलाकात भूत से हो सकती है, इसलिए जरा संभल कर रहिएगा। इस स्थान को राज्य की सबसे डरावनी जगहों में से एक माना जाता है। इस स्थान पर गुप्त कक्ष और यहाँ की महिलाओं की चीखें आपको डराने के लिए काफी है। इस किले के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यहाँ रानी पद्मावती ने अपनी रानियों के साथ मिलकर जौहर किया था। आपको बता दें, दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने इस महल पर हमला कर दिया था और खुद को खिलजी से बचने के लिए रानी पद्मिनी ने 700 महिला अनुयायियों के साथ आत्मदाह कर लिया।
तभी से यहां इस तरह की घटनाएं देखी जाती हैं। यहां से आने वाली खौफनाक आवाज आपके रोंगटे खड़े कर देंगी। नंबर पांच, राजस्थान का Ajmer Udaipur highway N H seventy nine. अगर आप भी Ajmer Udaipur highway N H seventy nine से गुजर रहे हैं तो जरा संभल कर यहां से फौरन निकल लें। ये है तो हाईवे, लेकिन इस हाईवे को खून का रास्ता भी कहा जाता है। इस रास्ते से आज भी गुजरने वाले को यहां कई भूतों से सामना हो चुका है। कई लोगों का कहना है कि इस हाईवे पर अचानक एक औरत दिखाई देती है जो दुल्हन के रूप में लाल लिबास में नजर आती है। कहा जाता है कि एक पांच साल की लड़की की शादी तीन साल के लड़के से तय हो गई थी, लेकिन वो बच्ची को ये रिश्ता मंजूर नहीं था और नाराज होकर हाईवे की ओर निकल पड़ी। तभी तेज रफ्तार गाड़ी ने मां और बेटी दोनों को कुचल दिया और दोनों की मौके पर मौत हो गई। कहा जाता है कि तभी से इन दोनों का आत्मा यहां भटक रही है। नंबर सिक्स, कोटा का ब्रिज। राजभवन, राजस्थान के कोटा का ब्रिज राजभवन को भूतिया जगह कहा जाता है। ये कभी राजसी हवेली थी जो अब एक हेरिटेज होटल है। ये बाहर से देखने में जितनी सुंदर लगती है उतनी ही राजस्थान की सबसे डरावनी जगह मानी जाती है। ब्रिज भवन का एक रहस्यमयी इतिहास है जिसे जानने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ब्रिज भवन अब कोटा स्टेट गेस्ट हाउस बन गया है। यहां पर काम करने वाले लोगों के मुताबिक होटल की गैलरी में अक्सर किसी के टहलने की आवाज आती है। अगर कोई रात में छत पर बने बगीचे में जाने की कोशिश करता है तो उसको मेजर का भूत जोरदार थप्पड़ मारता है। हालांकि कर्मचारियों की इस बात में कितनी सच्चाई है ये कोई नहीं जानता। कहा जाता है कि भारतीय सेना ने जब विद्रोह शुरू किया उस दौरान मेजर चार्ल्स बर्टन और उसके दो जुड़वां बच्चे ब्रिज भवन में रहा करते थे। विद्रोह के समय सिपाहियों ने चारों तरफ से इस भवन को घेर लिया और अंदर घुसकर मेजर चार्ल्स बर्टन और उनके बेटों को चाकू से मार दिया। कहा जाता है कि तभी से मेजर की आत्मा इस भवन में भटक रही है। नंबर सेवन, जगतपुरा चुड़ैलों का घर। इस भूतिया जगह पर लोगों ने सफेद साए को रात के अंधेरे में भटकते हुए देखा है। इस जगह के बारे में बताया जाता है कि यहाँ का राजा लालची था और इस राजा को अपनी प्रजा की जरा भी फिक्र नहीं थी, तो भूखमरी से मरते हुए यहाँ के लोगों ने राजा को श्राप दिया था, जिसके बाद यह जगह भूतिया हो गई। रिहायशी इलाके में रहने वाले लोगों ने जगतपुरा की सड़कों पर चुड़ैलों को घूमते देखा है। ये चुड़ैल सफेद पोशाक, भूरे बाल में नजर आती है। आधी रात के बाद यहां घूमने वाले को जिगरा चाहिए। नंबर आठ, सुधाबाई सामूहिक झाड़ फूंक। राजस्थान में पुष्कर बाईपास पर स्थित सुधाबाई वास्तव में भूतिया जगह नहीं है, लेकिन अगर आप साल में किसी खास दिन यहां आते हैं तो यकीनन यह जगह आपको बुरे सपने देने वाली है। हर साल यहां एक भूत मेला आयोजित किया जाता है। यहां राज्य के विभिन्न हिस्सों से लोग बुरी आत्माओं से छुटकारा पाने के लिए आते हैं। ऐसा माना जाता है कि यदि आप पवित्र कुएं में स्नान करते हैं तो बुरी आत्माएं आपको छोड़ देंगी।
नंबर नौ, जयपुर का जल महल। जयपुर का सुंदर जल महल हमेशा आश्चर्य और प्रशंसा का विषय रहा है। पांच मंजिला महल मानसागर झील के बीच में बना है और इसकी चार मंजिलें पानी में डूबी हुई हैं। यह तीन सौ साल पुरानी सुंदरता, जो कभी महाराजा के लिए गर्मियों में ठहरने का स्थान हुआ करती थी, अब झील में परित्यक्त है। राजस्थान में यात्रा करने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक। जल महल की पांचवीं मंजिल में अद्भुत स्थापत्य शैली है और यह अभी भी पर्यटकों और स्थानीय लोगों को आकर्षित करती है, जो झील के किनारे से महल की यात्रा करते हैं। कहते हैं कि रात में जल महल से किसी के चीखने चिल्लाने की आवाज आती है। सूर्यास्त के बाद जल महल के आसपास जाना किसी खतरे से खाली नहीं है। रात के समय जल महल में जाने पर पाबंदी है। नंबर टेन, दिल्ली जयपुर राजमार्ग। भूतों की कहानियों के लिए राजमार्ग हमेशा नकारात्मक रूप से लोकप्रिय रहे हैं। दिल्ली जयपुर हाईवे भी इससे अछूता नहीं है। कहा जाता है कि रात के समय यह हाईवे भुतहा हो जाता है और इस सड़क से गुजरने वाले लोगों को यहाँ कुछ न कुछ एहसास होता है। कहा जाता है कि इस मार्ग पर महिला की आत्मा आज भी राहगीरों को दिखाई देती है। कई लोगों ने बताया कि लाल साड़ी और पायल की खनखनाहट की आवाज़ आज भी सुनने को मिलता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपके क्या विचार है इन भूतिया जगहों के बारे में कमेंट बॉक्स में अपने विचार दें। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।